नमो तस्स भगवतो अरहतो।
नमो बुद्धाय। आप सभी का सुभारती चैनल के एक बहुत ही खास प्रोग्राम DHAMMA DEEP में स्वागत है। एक बार फिर नमो बुद्धाय करते हुए मैं आरपी सिंह आप आज एक बार फिर आप सभी का स्वागत करता हूं तथा रोजाना की तरह आज भी हम विस्तार से चर्चा करेंगे पाली सूत्रों पर आधारित तथागत बुद्ध की जीवनी पर और उनके बताए उपदेशों पर। दर्शकों, पिछले कुछ एपिसोड से हम सामाजिक मुद्दों पर चर्चा कर रहे हैं और हमारा यह प्रयास है कि उनका समाधान भी तथागत बुद्ध की शिक्षाओं के अनुसार हो। कल हमने चोरी के विषय में चर्चा करी थी और इसी चर्चा को आज हम आगे बढ़ा रहे हैं और साथ ही मन को शांत करने के लिए ध्यान साधना से भी अवगत कराएंगे। इसके लिए हमारे मध्य उपस्थित हैं बुद्ध दर्शन में उच्च शिक्षा प्राप्त तथा अनेकों सम्मानों से अलंकृत भंते कुशल सुमन जी। आपने अनेकों मंचों से बुद्धिज्म पर अपने विचार रखे हैं, तो हम स्वागत करते हैं भंते कुशल सुमन जी का। भंते जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है इस विशेष प्रोग्राम में।
नमो तस्स भगवतो अरहतो सम्मा सम्बुद्धस्स। नमो तस्स भगवतो अरहतो सम्मा सम्बुद्धस्स। नमो तस्स भगवतो अरहतो सम्मा सम्बुद्धस्स। सर्वप्रथम मेरे आचार्य श्री के पुण्य चरणों में कोटि कोटि नमन, फिर मेरे उपाध्याय भंते के पुण्य चरणों में कोटि कोटि नमन।
भंते जी, एक बार फिर आपका स्वागत करते हैं इस विशेष प्रोग्राम में। तो अब हम मुख्य विषय पर आ रहे हैं। आज का मुख्य विषय है तथागत बुद्ध की शिक्षा के अनुसार एक व्यक्ति का जीवन व्यापन किस प्रकार आर्थिक नैतिकता अथवा सम्यक आजीविका से परिपूर्ण हो। इस विषय में विस्तार से प्रकाश डालें और साथ ही आपसे आग्रह है कि हमारे दर्शकों को ध्यान साधना से भी अवगत कराएं। भंते जी,
बहुत बहुत धन्यवाद आपका आरपी सिंह जी। दर्शकों, कल के एपिसोड में हमने तथागत बुद्ध के आ, और एक एक शील को लिया चोरी से संबंधित, और उस पर हमने चर्चा करने शुरू की थी। तो वे एपिसोड इस प्रकार से था कि हमने मनुष्य जीवन के जो चार आयाम हैं उनकी चर्चा की, और उनमें से जो सबसे पहला आयाम है पेशेवर आयाम, उसको हमने ये जो अदिन्ना दाना वेरमणि सिक्खा पदंग समाधियामी, मतलब चोरी नहीं करूँगा, इस शील से जोड़ा और उससे हमने समझने का प्रयास किया।
तो इसकी चर्चा में हमने ये देखा, हमने सम्यक आजीविका क्या है उस पर भी चर्चा की और मिथ्या आजीविका क्या है उस पर भी चर्चा कर रहे हैं। तो मिथ्या आजीविका को मैंने चोरी से जोड़ा। तो चोरी क्या है? ऐसी कोई भी वस्तु जो आपको नहीं दी गई हो और आप उसे लेते हैं इस उद्देश्य से कि सामने वाले को नहीं लौटाएंगे, तो वे चोरी कहलाती है। तो चोरी के अंतर्गत मैंने गिनाया कि कई प्रकार की चोरियां हैं या चोरी कई प्रकार की हो सकती हैं। तो उनमें से कुछ चोरी जो होती हैं बड़ी चोरी होती हैं, जिसमें बहुत बड़े स्तर पे किसी धन का या प्रॉपर्टी का उसे छीन लिया जाता है, तो उसे बड़ी चोरी कहते हैं। और छोटी चोरी इसी प्रकार से रोड चलते किसी ने पॉकेट मार लिया इत्यादि, तो ये छोटी चोरी के अंतर्गत कवर होता है। अब इसके अलावा फिर हमने देखा बर्गलरी पे भी चर्चा की। बर्गलरी मतलब कोई अगर आपके प्रॉपर्टी में आपसे बिना पूछे घुस जाए तो उसे बर्गलरी कहा जाता है, तो ये भी चोरी के अंतर्गत कवर होता है। बर्गलरी के अलावा डकैती, डकैती मतलब कोई आपके प्रॉपर्टी में ज़बरदस्ती घुस आए, दबाव डाले, लड़ाई झगड़ा करे और चोरी करे, तो ये डकैती रॉबरी के संदर्भ में समझा जाता है इसे। इसके अलावा शॉपलिफ्टिंग भी एक प्रकार की चोरी है। शॉपलिफ्टिंग में क्या होता है, एक व्यापारी के दुकान पे एक व्यक्ति ग्राहक बन के आता है और उस व्यापारी को पता नहीं चलने देता है और उसके दुकान से कोई सामान की चोरी कर लेता है, तो ये शॉपलिफ्टिंग के अंतर्गत आता है और ये चोरी है। इसके अलावा जो आज के समय में कुछ चलता है वो है आइडेंटिटी थेफ्ट, या कहा जाए तो पहचान की चोरी। तो लोग इसे क्यों करते हैं? नकली सिम कार्ड खरीदने या नकली नकली रजिस्ट्रेशन पेपर बनवाने, तो इसके मिसयूज़ हो सकते हैं कहीं रूप से, तो ये चीज़ भी चोरी के अंतर्गत कवर होती है। और अगर हम कहें छात्रों के विषय में, तो छात्रों को कहा गया है मेहनत करो, मेहनत करके एग्ज़ाम्स की परीक्षाएं दो, मगर जो छात्र ऐसा नहीं करता, पर्चे ले जाता है, चीटिंग करता है, तो वह भी चोरी के अंतर्गत कवर होता है। इसके अलावा <clears throat> fraud, ये भी एक प्रकार की चोरी है। जैसे नए नए लोग कहते हैं कि ये एक नया स्कीम आ गया है, ये नई पॉलिसी आ गई है, credit card policy, finance policy, schemes, ये सब बातें करके लोग जब फ्रॉड करते हैं तो ये भी चोरी के अंतर्गत कवर होता है। इसके अलावा एक नई प्रकार की चोरी जो चल रही है वह है साइबर थेफ्ट या साइबर चोरी।
इसमें आपके मोबाइल पे एक मैसेज आएगा, एक लिंक होगा साथ में, या नहीं तो ईमेल पे एक मेल आएगा और उसमें भी एक लिंक होगा। और जैसे ही एक व्यक्ति उस लिंक पे क्लिक करता है, कुछ समय बाद उसके बैंक अकाउंट से पैसा गायब हो जाता है। तो ये सारी बातें चोरी के अंतर्गत कवर होती हैं और इसके अलावा कई प्रकार की हो सकती हैं। तो सबसे बड़ा प्रश्न आता है कि लोग या चोरी करने वाले चोर इतने प्रकार के साधनों का, इतने प्रकार के तरीकों का इस्तेमाल क्यों करते हैं चोरी करने के लिए, क्या आवश्यकता पड़ी है? तो इसका सीधा सीधा प्रश्न, इस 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 प्रश्न का सीधा सीधा जवाब ये है, लालच। जब तक मन में लालच है, इंसान नाना प्रकार के साधनों का, तरीकों का इस्तेमाल करता है अपनी इच्छाओं को पूरी करने के लिए। तो इसके संदर्भ में बुद्ध क्या कहते हैं? इसके संदर्भ में बुद्ध कहते हैं हर मनुष्य को अपनी इच्छाएं सीमित रखनी चाहिए ताकि वे अपनी आजीविका को सम्यक रूप से कमा पाए। तो सीमित किस रूप में? तो बताते हैं जीवन व्यापन करने के लिए, खुशहाल जीवन व्यापन करने के लिए व्यक्तियों, एक व्यक्ति को चार बातों की ज़रूरत पड़ती है: रोटी, कपड़ा, मकान और दवाई। अगर ये चीज़ें हैं तो व्यक्ति अपना जीवन शांति से बिता सकता है। मगर इससे तृप्त नहीं होता मनुष्य का मन, चाहता है कि बड़े-बड़े गाड़ियाँ हों, बड़े-बड़े बंगले हों। तो ये अपनी इच्छाओं की पूर्ति करने के लिए इस प्रकार के चोरी जैसे रास्तों को अपनाता है। मान लेते हैं एक उदाहरण के रूप में, एक व्यक्ति, अकेला व्यक्ति है, पत्नी के साथ रहता है, दो बच्चे हैं, तो परिवार में सिर्फ चार ही सदस्य हैं, मगर पाँच हज़ार स्क्वायर फुट के घर पर रहता है। उसको ज़रूरत सिर्फ पाँच सौ स्क्वायर फुट की ही है या हज़ार स्क्वायर फुट की है, मगर रहता है पाँच हज़ार स्क्वायर फुट में। तो बाकी के जो चार हज़ार स्क्वायर फुट है उसमें कौन रहता है? उसमें इंसान का लालच रहता है, उसमें उसका अहम रहता है, अहम भाव। खैर, तो इसको हम कैसे समझेंगे? ये तो धन के विषय में है। तो धन के विषय में तथागत बुद्ध से पूछा गया। आ, हम देखते हैं अंगुत्तर निकाय के अठक निपात में एक ब्राह्मण होता है दीघजानु। तो सूत्र का नाम भी है दीघजानु सूत्र। तो ब्राह्मण आता है तथागत बुद्ध से कहता है, तथागत हम गृहस्थ हैं, हम हम चाहते हैं कि हमारे जीवन में हमेशा सुख रहे, शांति रहे और हम बच्चों से घिरे रहें। तो हमें ऐसा क्या करना चाहिए कि हमारा वर्तमान का जीवन और भविष्य का जीवन ये दोनों सुख और संपन्न बना रहे।
तो तथागत ने इसके चलते आठ प्रकार के आदेश दिए, जिसे कहा गया संपदा, धन। तो आठ प्रकार के संपदाओं के विषय में चर्चा की तथागत बुद्ध ने। तो समझाया कि असली धन क्या है, तो आठ प्रकार से समझाते कहते हैं इनमें से चार जो ऐसी बातें हैं वर्तमान जीवन के लिए होती हैं और चार जो हैं भविष्य के जीवन के लिए होती है। तो वर्तमान जीवन के लिए क्या कहा? उत्थान संपदा। तो उत्थान संपदा में कहना चाहते हैं कि एक व्यक्ति जिस किसी भी पेशे में हो, उसमें मेहनत से, लगन से उस पेशे में रहता है और उससे धन कमाता है, सम्यक रूप से धन कमाता है, तो ये कहलाता है उत्थान संपदा। अगर किसी व्यक्ति में ये गुण है तो उसका वर्तमान जीवन जो है खुशहाल रहेगा। और वर्तमान जीवन को खुशहाल करने के लिए क्या चाहिए? तो कहते हैं आरक्ष संपदा। आरक्ष संपदा मतलब अपने वर्तमान जीवन में जो धन कमाया है, ये लौकिक धन जो कमाया है, इसको सुरक्षित रखता है, इसको सही जगह पे इन्वेस्ट करता है, इसको चोरी होने से बचाता है। तो ये गुण भी उसके वर्तमान जीवन को खुशहाल बनाता है, शांतिपूर्ण बनाता है। अब तीसरा गुण क्या है? तो तीसरा गुण कहते हैं कल्याण मित्रता। कल्याण मित्रता संपदा। तो ये कल्याण मित्रता दो रूप से सम, समझी जा सकती है। एक तो इस रूप में कि साधुओं की या भिक्षुओं की संगति करना, समय समय पे उनके पास जाना, उनसे ज्ञान लेना, प्रवचन सुनना इत्यादि। इसके अलावा क्या हो सकता है तो सद्गुण जिनमें है उन लोगों से दोस्ती करना, अर्थात कहें तो जिन लोगों की सोच समझ हम लोगों जैसी है, हमारे जैसी है, वैसे लोगों से दोस्ती करना। तो ये भी अपने आप में एक धन है, ये संपदा है, क्योंकि संगत का असर इंसान के चरित्र पर पड़ता है, तो इसीलिए इस विषय में भी ध्यान देना चाहिए। अब चौथी संपदा बताते हैं समजीविता। तो समजीविता में क्या आता है? मांस का सेवन नहीं करता, व्यभिचार नहीं करता, है ना, इत्यादि बुरे कर्म या कुशल कर्म नहीं करता, संभल कर चलता है जीवन में। संभल कर चलना ही समजीविता कहलाता है। तो ये चौथी संपदा है। तो ये चार संपदाएं वर्तमान जीवन को खुशहाल बनाती हैं। कौन सी? उत्थान संपदा, आरक्ष संपदा, कल्याण मित्रता और समजीविता।
बाकी जो चार गुण हैं जो भविष्य के जीवन को खुशहाल बनाती हैं, हितकर, सुख और हितकर बनाती हैं, वे क्या है? तो एक है श्रद्धा संपदा, श्रद्धालु होता है। श्रद्धालु इस बात में कि उसे विश्वास होता है कि तथागत बुद्ध वाकई में केवल सम्यक संबुद्ध हैं और उनके द्वारा सिखलाया गया जो शिक्षा है, धम्म है, वे कल्याणकारी हैं और इसीलिए उसे तथागत बुद्ध द्वारा स्थापित भिक्षु संघ में भी, भिक्षुणी संघ में भी उतनी ही श्रद्धा होती है। तो ये भी अपने आप में एक संपदा है, धन है। इसके अलावा क्या है? शील संपदा। तो शीलवान होता है, शील सदाचार का जीवन जीता है, तो ये भी संपदा है अपने आप में भविष्य के जीवन के लिए, वर्तमान के जीवन के लिए। तो संपदा इस रूप में। अब शील क्या है? ऐसा कोई भी कार्य नहीं करता जिससे कि उसे पछतावा हो भविष्य में कि मैंने ऐसा क्यों किया या ऐसा क्यों कहा, ऐसा कोई कार्य नहीं करता जिससे उसको पछतावा हो। तो ये एक शील की परिभाषा है। दूसरी परिभाषा इस रूप में है, जिस प्रकार से अगर उसके साथ, एक व्यक्ति के साथ कोई बुरा करे और उसे अच्छा नहीं लगता, वैसे ही वे किसी और के साथ बुरा नहीं करता। तो ये भी अपने आप में आ, संपदा है। अब चौथी संपदा क्या है? तो त्याग संपदा, दान संपदा। तो ये क्या है? व्यक्ति दान, दानवीर होता है, दान धर्म करता है, तो जो भी दान देता है बदले में मुझे लौट के मिलेगा ऐसी अपेक्षा नहीं करता। तो जब शुद्ध दान देता है तो उससे जो पुण्य अर्जित होता है वह उसके वर्तमान जीवन को और भविष्य जीवन को दोनों को सुरक्षित रखता है। तो तथागत बुद्ध ने समझाया कि ये सही मायने में धन है। तो दर्शकों, आज के एपिसोड के लिए केवल इतना ही। बाकी के विषय हम कल के एपिसोड में चर्चा करेंगे। अभी हम ध्यान की ओर आगे बढ़ते हैं। तो सबसे पहले एक सुखपूर्वक और आरामदायक आसन में बैठें। ऐसा कोई भी आसन जिसमें आप बहुत से बहुत देर तक बैठ पाएं और सुखपूर्वक हो, ऐसे आसन में आप विराजमान हो जाएं। अब अपने रीढ़ की हड्डी को सीधा कर लें और अपनी आंखें धीमे से बंद कर लें। ध्यान रखें कि जब तक हम लोग ध्यान साधना करने वाले हैं तब तक <clears throat> आपकी आंखें बंद रहेंगी।
अब हम एक एक करके हमारे शरीर के सभी मांसपेशियों को ढीला करेंगे। तो सबसे पहले आप अपना सारा ध्यान अपने माथे पे ले जाएं और माथे में जहाँ कहीं भी तनाव हो वहाँ की मांसपेशियों को आप ढीला छोड़ दें। अब नीचे उतरते हुए अपने गालों की मांसपेशियों को ढीला कर लें। फिर अपने जबड़े की मांसपेशियों को ढीला कर लें। अब अपने गर्दन की मांसपेशियों को ढीला कर लें। दोनों कंधों की मांसपेशियों को ढीला कर लें। दोनों हाथों की मांसपेशियों को ढीला कर लें। छाती की मांसपेशियों को ढीला कर लें। पेट की मांसपेशियों को ढीला कर लें। पीठ के ऊपरी हिस्से की मांसपेशियों को ढीला कर लें। पीठ के निचले हिस्से की मांसपेशियों को ढीला कर लें। अब आपके कमर में जहाँ कहीं भी तनाव हो वहाँ की मांसपेशियों को भी ढीला कर लें। दोनों जांघों की मांसपेशियों को ढीला कर लें और अंत में अपने दोनों पैरों की मांसपेशियों को ढीला कर लें। तो इस प्रकार से आपका सारा बदन, सारा शरीर शांत, तनाव से मुक्त रहे, एकदम रिलैक्स्ड रहे। अब अपना सारा ध्यान अपने सांसों पे केंद्रित करें और हर सांस, हर आती जाती सांस गहरी शांति की अनुभूति कराती रहे। हर सांस गहरी शांति की अनुभूति कराती रहे।
और एक एक सांस लेते हुए आपका सारा बदन शांत, रिलैक्स्ड हो। अब बदन के हल्के होने के बाद हम हमारे मन को हल्का करने के लिए क्षमा याचना का अभ्यास करेंगे। तो जैसे जैसे मैं कह रहा हूँ, मेरे शब्दों को आप अपने मन ही मन में दोहराएं। तो क्षमा याचना का अभ्यास करने के लिए सबसे पहले इस प्रकार से मन ही मन में दोहराएं और हर शब्द का अनुभव करते रहें। मैंने जाने अनजाने में शरीर, वाणी या मन के माध्यम से किसी को दुख दिया हो, किसी को पीड़ा दी हो, किसी को कष्ट दिया हो, मैं उन सब से क्षमा मांगता हूँ। <clears throat> मैं उन सब से क्षमा मांगता हूँ। वे सब मुझे क्षमा करें, वे सब मुझे क्षमा करें, वे सब मुझे क्षमा करें। मैं उन सभी को क्षमा करता हूँ जिन्होंने मुझे जाने अनजाने में शरीर, वाणी और मन के माध्यम से दुख पहुँचाया हो, पीड़ा दी हो, कष्ट दिया हो। मैं उन सभी को क्षमा करता हूँ। मैं उन सभी को क्षमा करता हूँ। मैं उन सभी को क्षमा करता हूँ। और आज से, इसी क्षण से ये संकल्प लेता हूँ कि मैं किसी प्रकार की प्राणी हिंसा नहीं करूँगा, किसी को कष्ट नहीं दूंगा, किसी को दुख नहीं दूंगा, किसी को पीड़ा नहीं पहुंचाऊंगा।
और मैं संकल्प लेता हूँ कि मैं अपने वाणी का दुष्प्रयोग नहीं करूँगा, जैसे कि झूठ बोलना, बेतुकी बातें करना, कटु शब्दों का इस्तेमाल करना, इधर की बात उधर करना, लोगों में कलह कराना, लोगों में फूट पैदा करना इत्यादि। इस प्रकार के किसी भी वाणी का दुष्कर्म नहीं करूँगा। और मैं संकल्प लेता हूँ कि मैं चोरी नहीं करूँगा, अर्थात अपने सामर्थ्य से जिस किसी भी पेशे में हो सही तरीके से धन इकट्ठा करूँगा, सही मार्ग पर चलते हुए धन इकट्ठा करूँगा। और मैं संकल्प लेता हूँ कि मैं अपने शादीशुदा जीवन में रहते हुए अपने पत्नी या पति के प्रति वफादारी निभाऊंगा और जिनकी शादी नहीं हुई है वे इस प्रकार से संकल्प लें कि वे अपने ब्रह्मचर्य जीवन का पूर्ण रूप से पालन करेंगे। और मैं ये संकल्प लेता हूँ कि मैं किसी भी प्रकार की नशीली पदार्थों का सेवन नहीं करूँगा, जैसे कि दारू पीना, ड्रग्स का सेवन करना इत्यादि। किसी भी प्रकार की नशीली पदार्थों का सेवन नहीं करूँगा। और इस संकल्प के बाद आपके शरीर के रोम रोम से मैत्री, करुणा की तरंगें बाहर की ओर प्रवाहित हों, उसके लिए इस प्रकार से अभ्यास करें। विश्व के सारे प्राणी सबका भला हो, विश्व के सारे दृश्य अदृश्य प्राणी सबका मंगल हो, सबका कल्याण हो।
लोगों के जीवन से सारे दुख दूर हों, लोगों के दुखड़े दूर हों, उनके जीवन से सारे कष्ट दूर हों, सबका मंगल हो, सबका कल्याण हो, सब्बे सत्ता सुखी होन्तु, सब्बे सत्ता सुखी होन्तु, सब्बे सत्ता सुखी होन्तु। ये जो शांति का अनुभव मैंने किया है, ऐसा शांति का अनुभव करने का अवसर विश्व के सभी प्राणियों को ऐसा अवसर प्राप्त हो। सभी अपने दुखों से मुक्त हों। भवतु सब मंगलम, भवतु सब मंगलम, भवतु सब मंगलम। सबका भला हो, सबका मंगल हो, सबका कल्याण हो। सुखी हो, सुखी हो, सुखी हो।
भंते जी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप समय निकालकर आप आए और साथ ही हमारे दर्शकों को एक अलग अलग मुद्दों पर जैसा आप प्रकाश डाल रहे हैं, आज भी आपने हमारे दर्शकों का मार्गदर्शन किया। एक बार फिर मैं आपका धन्यवाद करता हूं। तो साथियों, आज के इस विशेष प्रोग्राम में अब इतना ही। अब समय हो चुका है आज के प्रोग्राम के विश्राम होने का, लेकिन उससे पहले आपको बताते चलें कि अगर आप हमारे इस प्रोग्राम का हिस्सा बन कोई सुझाव, शिकायत या संदेश भेजना चाहते हैं तो आप हमारे व्हाट्सएप नंबर nine six three nine zero one zero one zero nine पर अपना संदेश भेज सकते हैं या हमारी ईमेल आईडी Subharti Buddha at the rate Gmail dot com पर भेज सकते हैं। तो मुझे उम्मीद है कि अपने मन में आई जिज्ञासाओं को आप दबाएंगे नहीं और हमारे इस प्रोग्राम का हिस्सा बन अपने सुझाव, संदेश या शिकायत जो भी हो उसे भेजकर भंते जी से मार्गदर्शन प्राप्त करेंगे। तब तक मैं आरपी सिंह भंते कुशल सुमन जी के साथ लेता हूं विदा। कल इसी समय आपके समक्ष फिर उपस्थित होंगे। नमो बुद्धाय।
नमो तस्स भगवतो अरहतो।